नमस्कार आप देख रहें इंडियन प्राइम नियूस मैं हूँ अर्चित बताते चले की दोपेडी गाउं में निकाह की खुशी में हो रही पार्टी के दोरान तुले के चाचा भतीजे में किशी युवक की रिस्ते को लेकर जगले के कारण वर्स मिंत्यू हो गई इस घटना के बाद पार्टी में अफरा तफरी मच गई सभी खुशियां मातम में तब्दिल हो गई गुशाय परिजन मृतक के शव को लेकर असंद थाना पहुँच गए जहां पुलिस ने परिजनों को समझा कर सब को असंद के पोस्मॉटम हाउस में रखवा दिया है पुलिस ने परिजनों की सिकायत पर भतीजे यूसफ के खिलाब हत्या का मामला दर्ज कर लिया है दोपेडी गाउन निवासी आसिप का निकात 13 जून को हुआ था सोंबार को परिवार के लोग पार्टी कर जस्नवर आ रहे थे इसमें परिवार के सदस के साथ साथ रिस्तेदार भी शामिल थे पार्टी में दुले आसिप के चाचा हबीब वा यूसफ हबीब का भतीजा और अनि रिस्तेदार पैट कर बात कर रहे थे इसी दोरान एक युवक की रिस्ते की बात को लेकर चाचा हबीब वा भतीजे यूसफ में पहस हो गई और ये मारपीट में बदल गई तैश में आकर भतीजे यूसफ ने चाचा हबीब को धक्का देकर पीटना शुरू कर दिया इस दोरान रिस्तेदार ने बीच बचाओ किया लेकिन यूसफ बेहोस हो गया रिस्तेदार उसे बेहोसी की हालत में डॉक्टर के पास ले गए तो डॉक्टर ने उसे म्रत गोशित कर दिया इसके बाद आक्रोशित परिजन म्रतक का सव गाड़ी में रखकर सीधे आसंद थाना पहुँच गए वहाँ पोलिस ने सिकायत ले ली है सव के आसंद के पोस्मॉटम हाउस में रखवा दिया गया है फिलाल मौत के सही कारण का पता नहीं चला है गाउंदो पेड़ी निवासी अनीश ने सिकायत दी है कि उसके पिता हबीब की यूसप ने हत्या कर दी है फिलाल सिकायत के अधार पर हत्या का मामला दर्ज कर लिया गया है सव वोस्मॉटम के लिए रखवा दिया गया है मौत के कारण का अभी पता नहीं चला है मामले की जाच सुरू कर दी गई है